गुण बॉर्निंग बच्चों आज हम एक्सरसाइज टू पॉइंट थी का कोश्चन नमबर थी करेंगे इसमें हमें शुन्यक ग्याद करने हैं कोश्चन है मारा 3x की पाव 4 प्लस 6x की क्यूब माइनस 2x का स्क्वार माइनस 6 माइनस 5 के अन्य सभी शुन्यक ग्याद कीजिए यदि इसके दो शुन्यक अंडर रूट 5 अपॉन 3 और माइनस रूट 5 अपॉन 3 है यह हमें दे रखा है दो हमें इसके शुन्यक दियो है इन कोश्ण को सॉल्व करने के लिए सुलुशन देखा इसका दो शुन्यक दो शुन्यक का मतलब क्या हुआ एक शुन्यक हमें दो शुन्यक दिये हुए हैं अन्डर रूट 5 अपॉन 3 और दूसरा है माइनस रूट 5 अपॉन 3 यह जब दो शुन्यक दियो हैं इसका मतलब एक्स ब्राबर अन्डर रूट 5 अपॉन 3 और एक्स ब्राबर माइनस रूट 5 अपॉन 3 इसको मान लेते हैं पी एक्स मानना पी एक्स ब्राबर यह पूरी समिकरण को थे बहुपद को पी एक्स मान लेते हैं माइनस तस एक्स माइनस पाँच तो यह जो दोनों शुन्यक है हमने मान लिया यह भी एक्स है यह भी एक्स है यह दोनों पी एक्स के मूल है जब इसके शुन्यक हो है तो इस पूरी बहुपद की यह मूल होगा इसको इदे ले जो एक्स माइनस अंडरूर 5 अपॉन 3 और एक्स प्लस अंडरूर 5 अपॉन 3 यह पी एक्स के गुनन खंड है फिर उसके बाद इन दोनों को गुना कर दो एक्स माइनस अंडरूर 5 अपॉन 3 और एक्स प्लस अंडरूर 5 अपॉन 3 पी एक्स का गुनन खंड है इन दोनों को गुना कर दी एक्स का स्क्राइर माइनस अंडरूर 5 अपॉन 3 का स्क्राइर यह ए माइनस भी और ए प्लस भी का पी एक्स का गुनन खंड है यह लिख दिया एक्स का स्क्राइर माइनस इसका वर करेंगे अंडरूर 5 अपॉन 3 का वर करेंगे तो अंडरूर से वर घड़ जाता है खाली विश्टे में पस 5 अपॉन 3 यह पुरा नुम्बर पी एक्स का गुनन खंड है इसका वर मूल ले लिया थ्री एक्स का स्क्राइर माइनस 5 पी एक्स का गुनन खंड है थ्री को हम हटा सकते हैं थ्री एक्स माइनस 5 थ्री एक्स का स्क्राइर माइनस 5 पी एक्स का गुनन खंड है मतलब यह PX जो है इस वाले बहुपर से पुरा पुरा चला जाएगा इसमें 6 फल 0 आएगा अब इसको हम करते हैं Divide यहाँ पर हम Divide करेंगे इसको 3X की पावर 4 प्लस 6 6 की क्यूब माइनस 2X का स्क्वाइर माइनस 10X माइनस 5 इसको हम भाग करेंगे 3X का स्क्वाइर माइनस 5 इस हमारा भी यहाँ पर आया था इसको भाग करते हैं तो वह इकलत में सिखाया था इसकी 3X की पावर 4 को हम 3X के स्क्वाइर से भाग करके सबसे बड़ी पावर को सबसे बड़े पहले को पहले से Divide करते हैं जो सबसे बड़ी घात वाला होता है यह 3 से 3 कड़ गिया यहाँ पर आगिया X का स्क्वाइर तो यहाँ हमने लिग दिया स्क्राइब, एक लेन छोड़ के यहां पर फीए करो, यह माइनस का साइन और यहां प्लस का साइन, यह दोनों कटे, 6 sexy Cube, यह प्लस का 5 है, माइनस का 2 है, 5 में नहीं से 2 गए, 3, 3X का स्क्राइब, माइनस 10 X माइनस 5, अभी आए गया, 6x की cube upon 3x का square 3 नहीं 6 और यह x बच़एगा plus 2x यह हो गया 6x की cube minus 10x यहाँ पे sign बदल जाएगा यह दोनों cancel, यह दोनों cancel बच़ए 3x का square minus 5 अब यह 3x का square, 3x का square यह 1 से चला जाएगा 3x का square minus 5 यहाँ sign चेंज, यहाँ sign चेंज, यहाँ sign चेंज, यह दोनों कटे, यह दोनों कटे बच़ए बागी 6 फ़ल 0 कुछ नहीं बचा उसमें पहली कहाता है कि 3x का square minus 5 जो है इसका गुणनखंड है मतलब कि 6 फ़ल 0 आएगा इसमें अब हमें हमें बताने है अन्य सभी तो एक इसका जो भागफल है एक गुणनखंड भागफल जो है वो ही गुणनखंड हो गया दूसरा भागफल इसका एकस का square plus 2x plus 1 तो अन्य गुणनखंड यह दो गुणनखंड यह है और अन्य गुणनखंड दूसरा गुणनखंड यह वाला हो गया x का square plus 2x plus 1 इसमें अगर हम फार्मोल लगाएं यह बन जाता है यह सुतर से बन गया, x plus 1 और x plus 1, मतलब और इसके सुन्य कौन से हुए, सुन्य किसके हो गए, x plus 1 बरावर 0 और x plus 1 बरावर 0, यहाँ पे हमने सुतर लगाया, a plus b का whole square, a square plus 2ab plus b square, यह शुन्यक होगे x-1 और x-1 हमें question में पूछा है अन्या सभी शुन्यक अन्या सभी शुन्यक अन्या दूसरे पूछें, दो तो में दियो है तो यह –1 और –1 यह इसका अंसर आ गया यह इसका अंसर हो गया इसके बाद हम इसी का अब फॉर्थ question करते हैं इसी का फॉर्थ question करते हैं अब हम फॉर्थ question में है कि हमें एक x की cube minus 3x का square plus x plus 2 यह हमें दिया हुआ है यदि को एक बहुपद gx से भाग देने पर भाग फल और शेश्वर करम शह x minus 2 और minus 2x plus 4 है तो gx ग्याद कीजिए यदि x की cube minus 3x का square plus x plus 2 को एक बहुपद gx से भाग देने पर इस वारे बहुपद को gx से भाग देने मतलब की भाज्चे है तो हो गया x की cube minus 3x का square plus x plus 2 भाज्चक है इसमें gx भाग फल और शेश्वर करम शह x minus 2 और minus 2x plus 4 है जब करम शह लिखा होता है तो पहले वाला पहले वाले की कुल होता है मतलब भाग फल x minus 2 और शेश्वर minus 2x plus 4 यह है एक आपने सुत्र पढ़ा हुआ है भाज्चे है बराबर भाजक इन्टू भाग फल प्लस शेश्वर भाज्चे है भाज्चे तो हमारा है x की 3 minus 3x का स्क्वार प्लस x plus 2 भाजक है gx भाग फल है x minus 2 शेश्वर है minus 2x plus 4 अब यह नमबर इधर इसको थोड़ा सोरोपन कर लेते हैं minus 3x का स्क्वार plus x plus 2 is equal to gx into x minus 2 minus 2x plus 4 अब यह तो यहां गुणा हो रहा है यह दो नमबर उधा जाके sign change कर लेंगे अगर यह minus का है उधर जाके press का हो जाए रही है x की cube minus 3x का स्क्वार plus x plus 2 यह minus 2x उधर जाके plus 2x और plus 4 उधर जाके minus 4 is equal to gx into x minus 2 यह हो गहा x की cube minus 3x का स्क्वार यह x है इन दोनों को एक bracket में x और 2x को एक bracket में देते हूं और 2 minus 4 को एक जगा है is equal to gx into x minus 2 यह हो कि x की cube minus 3x का स्क्वार 2x और x मिल के हो जाएंगे 3x और 2 plus का minus 4 बड़ा नमबर 4 है साथ में sign minus का है तो यह minus 2 बन जाएगा gx into x minus 2 अब हमें gx निकालना है मतलब कि x की cube minus 3x का स्क्वार plus 3x minus 2 को में भाग करना है x minus 2 से अब इसे करते हैं हम x minus 2 से भाग करना है x की cube minus 3x का स्क्वार plus 3x की cube को तुम्हें तरीका बताया है मैंने x की cube को x से भाग करेंगे तो आता है x का square x का square को x से करेंगे x की cube और minus 2 से करेंगे minus 2x का square यह minus यह plus यह दोनों cancel अब minus का 3 और plus का 2 बचेगा minus x का क्योंकि बड़ा नमबर minus का है तो minus का sign और यह इसमें से घड़ जाएगा plus 3x का 3x minus 2 अब minus x का square upon x यह आगे minus x यह आगे minus x का square plus 2x plus और minus यह दोनों cancel होगे x minus 2 अब x और x दोने एक जैसे हैं plus 1 x minus 2 minus plus यह दोनों cancel होगे और भाजक हमारा आगया नहीं भाजक नहीं भाजक जी एक्स जो पूछा था हम से यह हो गया हमारा x का square minus x plus यह हमारा answer इसमें आगया अब इसी के साथ हम इसका अभी एक question और करते हैं यह अगली exercise कर रही हूं मैं exercise 2.4 का करूंगे अब मैं अभी इसका जो फिफ्ट question है यह बाद में करेंगे यह अलग है थोड़ा सा और exercise 2.4 का यह question मिलता जूलता है इसलिए पहले यह कर रहे हूं question number 4 इसमें दे रख्या में यदि बहुपद x की पाफ 4 माइनस 6 x की क्यूब माइनस 26 x के स्क्राइर प्लस 138 x माइनस 35 की दो शुन्यक दो शुन्यक हमें दिये हूए है 2 प्लस माइनस अंडर रूट 3 हूं तो अन्य शुन्यक ग्याद कीजिए शुन्यक ग्याद कीजिए तो इसमें हमें दो शुन्यक दिये हूए है कौन-कौन से 2 प्लस माइनस इसका solution करते हम दो सुन्यक दिया हमें दो सुन्यक two place minus root 3 दो सुन्यक कुन से होगए two plus root 3 और two minus root 3 तो दो मूल कुन से होगए इसके मूल होगए एक तो यह हो गए x is equal to two plus root 3 और x is equal to 2 minus root 3 यह हो गया अब हम इसको इधर कर देंगे x तो यहां लिख दो x is equal to 2 plus root 3 एक तो यह हो गया और x is equal to 2 minus root 3 इसको px माल लेंगे पहले x की power 4 minus 6x की cube minus 26x की square plus 138x minus 35 यहां लिखेंगे px के मूल है अब यह 2 और यह दोनों उधर ले जाएंगे x minus 2 minus root 3 यह हो गया और x minus 2 plus root 3 यह px के मूल है अब करेंगे हैं क्या इसमें x minus 2 एक डेकिट में और minus root 3 अलग कर देंगे और x minus 2 एक डेकिट में plus root 3 अलग कर देंगे यह तो दो हैं यह दोनों px के गुणन खंड है अब यह दोने गुणा करो यह पर x minus 2 minus root 3 और x minus 2 plus root 3 यह दोने गुणन खंड है अब यह दोन क्या a minus b और a plus b मतलब इन दोनों कोई कठा करेंगे तो x minus 2 का square minus root 3 का square px का गुणन खंड है यह दोन के x square plus 4 minus 4x यह दो इसको खोला और minus 3 px का गुणन खंड है इसको करो अब x square minus 4x और 4 में से 3 गया प्लस 4 minus 3 px का गुणन खंड है x का square minus 4x plus 1 px का गुणन खंड है अब इसको हम भाग करेंगे यहां प्लस को x का square minus 4x plus 1 को x की पाव 4 minus 6x की cube minus 26x का square plus 138x minus 35 गुणन खंड है गुणन खंड है गुणन खंड है तो यहां कि x का square minus 4x की cube और प्लस x का square minus plus minus यह दोनों कैंसिल होगे minus 2x की cube minus 27x का square plus 138x minus 35 यहां minus 2x का square यहां x का square तो यह एक minus 2x minus 2x की cube plus 8x और minus 2x यह प्लस यह माइनस प्लस यह दोनों कैंसिल 17 में से 8 के 9 नहीं सॉरी माइनस दोनों जुड जाएंगे 35x का square और साइन आ जाएगा माइनस का यह दोनों जुड जाएंगे plus 140x minus 35 अब यहां x का square यहां minus 35x का square तो यहां जाएगा minus 35 minus 35x का square plus 140x minus 35 यहां sign change करेंगे हम यह कट यह कट यह कट यह कट यह कट यह इसका ground kind क्योंकि उपर दिया हुआ था ground kind है तो अन्य शुन्यक अन्य ग्रांड खंड पहले देखो क्या है x का square minus 2x minus 35 इसके ground kind करोगे तो x minus 7 और x minus 5 आजाएंगे और इसके मूल आजाएंगे x minus 7 बराबर 0 और x minus 35 तबोगा x plus 5 is equal to 0 x is equal to 7 और x is equal to minus x is equal to minus 5 यह इसके शुन्यक है और यह आपका अनसर आगया यह तीनों कोशन बहुत इंपोर्टेंट है इसको बार बर प्रेक्टिस करना और अच्छे दर प्रेक्टिस करके होंवक भी सारा इसका यह कोशन होंवक में करने आपको आपका होंवक है इसमें एक्जामपल 6 7 उसके बाद एक्जामपल 8 एक्जामपल 9 यह सब कोशन्स आपको होमवक में करने हैं और जो करवाए हैं उनकी भी अच्छे से बैक्टिस करनी हैं काफी इंपोर्टेंट कोशन्स हैं यह थैंक्यू